Hello students, welcome to online platform CBC SIKSHA. I am your tutor Riya Singla. So आज हम करने जा रहे हैं वर्ब, ठीक है। हम दो दिन पहले भी वर्ब कर रहे थे, बट हम क्या कौन सी वर्ब कर रहे थे? वर्ब बेसिक। मैंने आपको पहले बोला था कि मैं आपको दो तरह की वर्ब करवाऊंगी। एक तो वर्ब बेसिक, जहाँ पे मैंने आपको वर्ब के बारे में बताया था वर्ब क्या है और उसके आगे उसके कितने लाइक टाइप्स हैं, ठीक है, काइंड्स कितनी है उसकी। उसके बाद उसके मॉडल्स वगैरह समझाए थे, जैसे हेल्पिंग वर्ब होती है, मेन वर्ब होती है, उसके आगे फर्दर समझाए थे, ठीक है। तो आज हम क्या करेंगे, वर्ब एडवांस, ठीक है। और ये मैं आपको English Grammar की मेरी सेवनटीन्थ क्लास है। इससे पहले जिन बच्चों ने नहीं मेरी क्लासेस देखी हैं वो जाके CBC SIKSHA पे चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी बात मैं आपको कहना चाहूँगी, टेंस चेकआउट जरूर कर लो, कर लीजिए। वर्ब एडवांस में आपको टेंसेस बहुत ज़्यादा काम आएंगे। तो मैंने जो फर्स्ट क्लास डाली है वो अपने टेंसेस के ऊपर डाली है, then subject verb agreement के ऊपर डाली है। वो प्लीज़ एक बार गो थ्रू हो लो, ठीक है, ताकि आपको कुछ चीज़ें क्लियर हो जाए, ठीक है। चलो मैं जो आपको करवाने जा रही हूँ वो क्या है, वर्ब एडवांस, ठीक है। वर्ब एडवांस तो वर्ब सबको पता है क्या होता है, जो हम कोई भी कार्य करते हैं, ठीक है, किसी भी कार्य कर जो हम कर रहे हैं उसको क्या कहते हैं, वर्ब। जैसे मैं इसको आपको इंग्लिश मीनिंग बताती हूँ, वैसे a verb is a word that we use to refer to action, what things do, कि क्या चीज़ें हो रही हैं, कैसे हो रही हैं, ठीक है, and state of being, how things are, चीज़ें क्या है, कैसे हो रही हैं, क्या कर रहे हैं हम, सब कुछ उन सब के बीच में जो भी चीज़ आती है। जैसे मैं कहूँ I play, मैं क्या कर रही हूँ, मैं खेल रही हूँ, ठीक है। I am cooking pizza, मैं क्या कर रही हूँ, पिज्ज़ा कुक कर रही हूँ, ठीक है। ये अब कर क्या कर रही हूँ, कुकिंग। अब क्या कर रही हूँ, प्ले, ठीक है। ये चीज सारी क्या है, वर्ब, कि मैं क्या काम कर रही हूँ, मेरा क्या कार्य चल रहा है, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, वर्ब, ठीक है। देखो हम पहले हमने की थी ना वर्ब, काइंड्स ऑफ वर्ब, एक थी हेल्पिंग वर्ब, एक थी मेन वर्ब। अब मेन वर्ब, हेल्पिंग वर्ब में तो आगे थे मॉडल्स, ठीक है, एक आगे थी auxiliary verb, primary auxiliary verb, ठीक है, अब जो मेन वर्ब है वो उसके आगे हमने पार्ट्स नहीं किए थे, ये मेन वर्ब है। अब जो हम पार्ट्स करेंगे वो वर्ब की मेन वर्ब है जो उसके आगे ये फर्दर पार्ट्स हैं। Finite verb, non finite verb, transitive verb and intransitive verb. ठीक है, हम ये करेंगे। अब उस पहले हमने पिछले बेसिक में क्या किया था, सिर्फ हेल्पिंग वर्ब के ऊपर किया था काम कि मॉडल्स क्या हैं और प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब क्या है। ठीक है, मॉडल्स में कैन कुड वाले किए थे, सब मॉडल्स किए थे। मैंने आपको बोला था ये आपके एक्टिव और पैसिव वॉइस में बहुत काम आएंगे। ऑक्सिलरी वर्ब में हमने जैसे do be कि एज हम इसको मेन वर्ब भी यूज कर सकते हैं, ये सब कुछ किया था। जो बच्चों ने नहीं देखा वो जाके चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये मेन वर्ब का काम करेंगी। अब मेन वर्ब के आगे काइंड्स हैं ये, finite, non finite, transitive, intransitive. ठीक है, थोड़ी ना दिखने में और करने में कॉम्प्लेक्स फील होती है कि बहुत कंफ्यूजिंग लगती है। ठीक है, वर्ब एडवांस, बट हम इसको सिंपल तरीके से करेंगे, ज़्यादा उसको कॉम्प्लिकेटेड नहीं करेंगे, बिल्कुल भी सिंपल और सॉबर तरीके से करेंगे ताकि आपकी चीज़ें जो हैं वो फिट हो जाएं। अब मैं बीच में आपको एडवर्ब, बीच में एडजेक्टिव, वो चीज़ें फालतू की चीज़ें नहीं करवाऊंगी फिलहाल। ठीक है, पहले आपको चीज़ें समझाऊंगी क्या क्या होती हैं। ठीक है, फिनाइट वर्ब पहले इसको प-, मतलब पढ़ते हैं। A finite verb is a verb that has a subject and short tense. अब मेन फिनाइट वर्ब में क्या होती है, ये टेंस के ऊपर फो-, फोकस करता है। जो सब्जेक्ट है कि आपका इफेक्ट किसके ऊपर आ रहा है। ठीक है, जैसे ही इज प्लेइंग। ठीक है, अब इफेक्ट किसके ऊपर आ रहा है, ही इज प्लेइंग। इफेक्ट इसके ऊपर आ रहा है, इज के ऊपर। ही इज प्लेइंग कि ही है जो वो प्लेइंग कर रहा है। तो अब ये फॉर्मेशन क्या है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। ठीक है, टेंस का इफेक्ट आ रहा है, ही सब्जेक्ट का इफेक्ट आ रहा है। दे आर प्लेइंग, दे क्या है, क्या दे आर प्लेइंग कि वो क्या कर रहे हैं, खेल रहे हैं। अब सब्जेक्ट के ऊपर इफेक्ट आ रहा है इसके, कि जो वर्ब है उसका इफेक्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा, आ रहा है कि नहीं आ रहा। अब मैं इसके उप-, जैसे एग्जांपल दे दूं, दे वर्कड hard. अभी कौन सा टेंस है? सिंपल पास्ट, ठीक है। दे वर्कड हार्ड, कि वो क्या कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। वर्ब की सेकंड फॉर्म है, मतलब ये सिंपल पास्ट है। हम जो फिनाइट वर्ब्स होती हैं उस पे हम सब्जेक्ट और टेंस कि हाँ इसमें हम टेंस फॉर्मेशन देखते हैं कि जो हम, अ, सेंटेंस लिख रहे हैं कि क्या एज अ टेंस वो सही है या नहीं है, ठीक है। अगर हम उसको कहें आई लव माय फ्रेंड्स, अब यहाँ पे चलो ये तो चीज होगी, जैसे मैं कहूँ, मैं आपको इनफिनाइट की एग्जांपल देती हूँ, ये देखो, देखो आई लाइक वॉचिंग टेलीविजन। अब देखो मैं कहूँ आपको आई लाइक वॉचिंग टेलीविजन। अब इस <coughs> अब अगर हम टेंस की फॉर्मेशन के हिसाब से देखें तो देखो लाइक वॉचिंग I N G है, वर्ब की first form plus I N G है, तो मतलब इसके साथ जो लगेगी क्या, वो क्या लगेगा, इज एम आर। अब इसके साथ इज एम आर तो कुछ लगा ही नहीं है, तो ये टेंस के ऊपर इफेक्ट नहीं कर रहा, मतलब ये टेंस की फॉर्मेशन नहीं क-, हो रही है ना, इसमें प्रॉपर फॉर्मेशन नहीं हो रही। अब मैं कहूँ कि मैं आई लव माय फैमिली, अब मैं इसमें आई के साथ मैं loves, I loves my family, ठीक है। अब मैं ये तो नहीं लिख सकती I am loves my family, अब ये कोई सेंस बन रही है I am loves my family, ठीक है। जहाँ पे हम जिस चीज के ऊपर हम अगर नहीं वो, अब ये इसके ऊपर हम कुछ इफेक्ट नहीं डाल सकते, ठीक है, कि जो हम नॉर्मल लैंग्वेज में ज-, जरूरी नहीं होता कि हर चीज़ हमने टेंस फॉर्मेशन में लिखनी होती है, कुछ चीज़ हम, अ, स्लैंग लैंग्वेज में भी बोलते हैं, ठीक है, तो उसका ये मतलब नहीं वो ग्रामेटिकली वो गलत है, ठीक है। अब ये एग्जाम्पल दिए जैसे आई लव माई फैमिली, ठीक है, I, I am loves my family, formation नहीं बन रही, ठीक है। अब ये देखो फिनाइट की देखो, she wants to go abroad, ठीक है, ये वर्ब की कौन सी फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म। अब इसमें दो फॉर्म यूज हो रही हैं, ठीक है, पहले इसको क्लियर करते हैं फिर फिनाइट पे, इनफिनाइट पे जाएँगे। देखो जहाँ पे आपके सब्जेक्ट और टेंस दोनों का इफेक्ट पड़ रहा हो वो क्या होती है, फिनाइट वर्ब। जहाँ पे आपके टेंस की प्रॉपर फॉर्मेशन हो रही हो, ठीक है, वहाँ और आपके सब्जेक्ट के ऊपर प्रॉपर इफेक्ट पड़ रहा हो, जैसे he is, he is playing, ही कौन है, कोई भी ही है, इज प्लेइंग कि वो ही है, वो क्या कर रहा है, खेल रहा है, ठीक है।
They are playing, दे क्या कर रहे हैं, दे आर प्लेइंग, कि वो क्या कर रहे हैं, खेल रहे हैं, ठीक है। क्लियर हो गया ये चीज, ये चीज क्लियर हो गई आप लोगों को। नेक्स्ट पे चलते हैं, पहले इनफिनाइट वर्ब समझते हैं तो आपको वो चीज समझ में आएगी। अब a non finite verb is a verb form that does not show tense. अब ये मैंने आपको अभी पीछे बताया ना कि ये जो है ये कोई भी टेंस शो नहीं करता, इसके ऊपर टेंस का कोई भी इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। इसके इन नॉन फिनाइट वर्ब के ऊपर किसी भी टेंस का, किसी भी सब्जेक्ट का कोई इफेक्ट नहीं होता, ठीक है। कोई भी टेंस का, कोई भी सब्जेक्ट का कोई इफेक्ट नहीं होता, ठीक है। In other words, you cannot tell if a sentence in the past tense, present tense or future tense by looking at a non-finite verb, ठीक है। बट आप ये नहीं कह सकते कि हाँ अगर ये, अगर मैंने लिखा है टेंस, ठीक है, अब ये लिखा है तो ये कोई टेंस, ये पास्ट पास्ट टेंस है, प्रेजेंट टेंस है या फ्यूचर टेंस, नहीं, आप इसको कभी भी जज कर ही नहीं सकते। क्योंकि देखो अब मैंने यहाँ पे लगाया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस I N G, आगे क्या लगाया है, प्लूरल वर्ब, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या आएगा, अगर, अगर हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस I N G लगा रहे तो इज एम आर आएगा, या वॉज वर आएगा, या विल बी या शैल बी आएगा। बट इसमें ऐसा कुछ है यहाँ पे नहीं है ना। तो मतलब जिस, जिस सेंटेंस पे, जिस सेंटेंस में ना तो टेंस की ना तो सब्जेक्ट की कोई भी, कोई भी इफेक्ट ना हो, उसको क्या बोलते हैं, नॉन फिनाइट वर्ब। इसकी सेकेंड एग्जांपल देखो, she wants to go abroad. अब वांट्स क्या है, she wants to go abroad, कि वो अब्रॉड जाना चाहती थी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, मतलब एक सेंटेंस में दो दो वो आ रही हैं, क्या आ रही हैं, एक सेंटेंस में दो वर्ब्स आ रही हैं, ठीक है। अब जो ये है टू, अब ये क्या प्ले कर रहा है, पार्टिसिपल, पार्टिसिपल का रोल प्ले कर रहा है। ये भी मैं आपको समझाऊंगी, पहले ये क्लियर हो गया सबको कि हाँ जहां पे टेंस और सब्जेक्ट की कोई भी इफेक्ट नहीं होता, कोई भी इफेक्ट नहीं होता, उसको क्या बोलते हैं, नॉन फिनाइट वर्ब। जो आपका मोस्टली जो आपकी एडवांस है ना, वर्ब एडवांस, वर्ब एडवांस का मतलब क्या है, नॉन फिनाइट वर्ब।
ये बेसिकली नॉन फिनाइट वर्ब है। अब पहले ये देखते हैं नॉन फिनाइट वर्ब में कितने टाइप्स होते हैं, इन्फिनेटिव, जेरंड एंड पार्टिसिपल। ठीक है, ये तीन चीजें हैं जो मैं आपको अभी एक चीज समझाऊँगी तो वो चीज आपने ध्यान से समझनी है। ठीक है, In, an infinitive verb is the second most basic form of a verb. When using an infinitive, simply add the word to before the verb in order to use it properly. इन्होंने ये बात तो बता दी कि हाँ, कि हमें टू लगाना है वर्ब से पहले, ठीक है, बट जो एक ऐसा मतलब एक like a type of noun, ये ऐसा नाउन होता है जिस जो, जो मतलब क्या करता है कि जो आपकी वर्ब है ना उसके भी गुण बताता है कि हाँ इसमें, कि हाँ अगर मैं कहूँ कि Ram is a good, Ram is a good player, अब राम क्या है, गुड प्लेयर है। ये मतलब नाउन के साथ साथ जो वर्ब है उसके भी गुण बता रहा है कि जो राम है वो क्या है, गुड प्लेयर है। ठीक है, जो राम है वो गुड प्लेयर है। ठीक है, ये इस, ये मतलब नाउन के साथ साथ आपके वर्ब की भी गुण बताता है कि हाँ कि ये है कुछ। अब इसमें देखो, you know to swim is a good exercise. अब ये टू स्विम क्या है, स्विम क्या है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, इससे बिफोर टू से पहले क्या लग, बिफोर वर्ब के पहले क्या लग रहा है, टू लग रहा है कि नहीं लग रहा, मतलब जो, अ, टू है इसमें, अ, व-, टू है वो, अ, एज अ सब्जेक्ट, अ, काउंट हो रहा है, ये सब्जेक्ट की रोल प्ले कर रहा है इसमें, कर रहा है ना। देखो no one wants to die, अब वांट्स टू डाई, डाई से पहले टू है, ठीक है, बिफोर उसके, तो ये ऑब्जेक्ट का रोल प्ले कर रहा है। अब ये किसके ऑब्जेक्ट का रोल प्ले कर रहा है, no one wants to die, ये डाई के ऑब्जेक्ट का रोल प्ले कर रहा है। ठीक है, क्लियर हो रहा है ये चीज। आगे देखो, ही use to go, same as it is, he use to go, same as it object का रोल प्ले कर रहा है, वर्ब से पहले है। ठीक है, अब ये चीज क्या कर रही है, मतलब ये दो चीजों को आपस में जोड़ रही है। ठीक है, अब मैं कहूँ he buy, he wants to buy some books, he wants to buy, दो वर्ब आ रही हैं। ठीक है, जैसे he wants to buy some books, They want to get, they wants to get some water. अब ये देखो, he wants verb by, इसमें अब कितनी वर्ब है, दो वर्ब है, ठीक है। अब दो वर्ब को जो जोड़ रहा है वो क्या है, टू, टू जोड़ रहा है, ये है तो प्रेपोजिशन, बट हम, हम यहाँ पे हम टू की जगह और भी प्रेपोजिशन लगा सकते थे, बट हमने नहीं लगाई। क्यों? क्योंकि बाय जो ग्रामेट-, ग्रामेटिकल के, अ, रूल के हिसाब से ये जो टू है ये प्रेपोजिशन नहीं है, ये पार्टिसिपल का रोल प्ले कर रहा है। क्या कर रहा है, ये पार्टिसिपल का रोल प्ले कर रहा है, दो, अ, सेंटेंस को आपस में जोड़ने का काम कर रहा है, तो एज अ ये पार्टिसिपल का काम कर रहा है, ठीक है। जैसे ही वांट्स टू, अगर यहाँ पे ना हो to, he wants to buy some books. अब मैं कहूँ अगर यहाँ पे टू ना हो, ठीक है, तो क्या बनेगा, he want buy some books, he want buy some books. कोई लाइन बन रही है, ये तो हम वो लैंग्वेज हो, हो गई जो हमने तोड़ मोड़ के बोलनी है, ठीक है। बट एक्चुअल में जो ग्रामेटिकली, अ, ग्रामर हम लिखते हैं या बोलते हैं तो हम उसको, ये अब इलॉजिकल लग रहा है, हम प्रॉपर एक प्रॉपर वर्ड बोलना है जो लॉजिकली बोलना है, तो हम इसमें टू लगाएँगे ही लगाएँगे। ये जो टू है वो क्या रोल प्ले कर रहा है, पार्टिसिपल का रोल प्ले कर रहा है, मतलब दो सेंटेंस को आपस में जोड़ रहा है बाय ग्राम, बाय ग्रामर। यहाँ पे ये प्रपोजिशन का रोल नहीं प्ले कर रहा, ठीक है, एज अ पार्टिसिपल का रोल प्ले कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी कंडीशन हो सकती है, ठीक है, कोई भी कंडीशन हम यूज कर सकते हैं, या जैसे पर्पस। अब ये देखो, he sold his watch to buy books. अब उसने क्या किया, ही सोल्ड हिज वॉच, उसने अपनी वॉच बेची बाय बुक्स। बाय बुक्स अगर हम टू ना लगाएँ तो बाय कुछ बनेगा, टू बाय बुक्स किस लिए, एक पर्पस था उसके पास कि उसने अपनी घड़ी बेची, क्यों, क्योंकि उसने किताबें खरीदनी थी, ठीक है। टू बाय, उसने, उसने, अब टू एक क्या है, जैसे ने, हम कहते हैं ना हमने खाना खाना है, हम जाएँगे, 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 ठीक है। ने, हम, हम अपनी प्रपोजिशन यूज करते हैं, हम डेली अपने जो वर्ड यूज करते हैं उसमें हम ने ने यूज करते हैं एज सेम, तो टू इसमें प्रपोजिशन का काम नहीं कर रहा, बट एज अ पार्टिसिपल का काम कर रहा है, ठीक है। किसका काम कर रहा है? एज अ पार्टिसिपल का काम कर रहा है। अब यहाँ पे एक पर्पस आ गया कि हाँ, कि उसने अपनी घड़ी बेची थी, क्यों बेची थी? ताकि वो बुक्स खरीद सके, ठीक है। अब ये देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो अब एक आप, he started weeping to see his son dead. अब वो एक कारण था, क्या कारण था कि वो रोने लगी, क्यों? अपने सन को मरा हुआ देख के, ठीक है। टू सी, ये कारण बन गया। क्यों हुआ ये? क्योंकि वो रोने क्यों लगी? His son dead, क्योंकि उसकी सन की डेथ हो चुकी थी, इस कारण वो रोने लगी। ये कारण बन गया एक, ठीक है। कोई कारण हो, कोई पर्पस हो, as a subject, as a object हमने इसको पार्टिसिपल को यूज करना हो तो हम इसको बिफोर नाउन, बिफोर वर्ब ही यूज करेंगे, ठीक है। और ये टू जो है, ये जो पार्टिसिपल है वो क्या काम करता है? टू सेंटेंसेस को आप, टू सेंटेंस, एक सेंटेंस को प्रॉपर, प्रॉपरली लिखने में हम इसका यूज करते हैं। और ये कोई प्रपोजिशन का काम नहीं कर रही है यहाँ पे, ये एज अ पार्टिसिपल काम कर रही है, ठीक है। क्लियर हुआ? चले आगे। अब ये देखो, आस्क, एडवाइस, अलाउ, ये जो सब वर्ड्स हैं एज ऑब्जेक्ट लगाएँगे, ठीक है। टू वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, एग्जांपल देख, जैसे ही एडवाइज वर्ब की सेकंड फॉर्म मी। अब ये क्या है? मी ऑब्जेक्ट बन गया, किसका ऑब्जेक्ट है? एडवाइस का। ही एडवाइज मी। हम यहाँ पे भी सेंटेंस खत्म कर सकते हैं कि उसने मुझे एडवाइस किया है, ठीक है, कि उसने मुझे एडवाइस किया। आगे पर हम आ, क्या एडवाइस किया? To do it at once, कि एक बार कर लो, ठीक है, टू do at once. हम यहाँ पे क्या आ गया? ऑब्जेक्ट के बाद टू लग, लगा दिया। वो आपकी कौन सी फॉर्म चल रही है? First form. ऑब्जेक्ट यहाँ पे मी है, ये ऑब्जेक्ट के काम कर रहा है किसके? एडवाइस का। ही एडवाइज्ड मी, कि उसने मुझे सलाह दी है, ठीक है। उसके बाद मैं ऑब्जे-, उसके बाद मैं पार्टिसिपल लगा रही हूँ, टू वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा रही हूँ, उसके बाद जो रेस्ट ऑफ द ऑब्जेक्ट है वो इसका ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब she compel you to leave the place, अब वो क्या करे? शी कंपेल यू, कम किसका है ये? अब ये क्या है? ये वर्ब का काम कर रही है फिलहाल, तो ये इसकी ऑब्जेक्ट है, ये इसका सब्जेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे भी खत्म हो सकते हैं। शी कंपेल यू, क्या कंपेल कर रही है? To leave the place. To क्या है? पार्टिसिपल आ गया, टू क्या है? पार्टिसिपल आगे लीव वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रिप्लेस कर रही है। टू ऑब्जेक्ट के बाद ही, इन वर्ड्स के बाद ऑब्जेक्ट के बाद ही टू और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी। ठीक है, क्लियर हुआ ये चीज? जिन जिन बच्चों को किसी भी चीज़ में दिक्कत है ना, तो प्लीज़ मुझे कमेंट किया कीजिए, तो मैं आपको उस चीज़ का सोल्यूशन दे दूंगी। और आपको एक, अ, कहना चाहूँगी, आपके लिए एक सरप्राइज़ है, at the end of the video बने रहिए, ठीक है। तो मैं आपको एक सरप्राइज़ देने वाली हूँ, वीडियो के एंड तक बने रहिए। ये चीज़ क्लियर होगी। अब आके आगे आता है जेरंड। जेरंड क्या है? जो वर्ड I N G पे ख़त्म होता है। अब मैं कहूँ रेनिंग, इट इज़ रेनिंग, तो ये क्या है? जेरंड है। इसका मतलब पढ़ लेते हैं। वर्ब की first form plus I N G, gerund is a verb. Gerund एक वर्ब है which end with I N G and it also show noun. अब ये एक नाउन शो करता है, ठीक है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है और I N G लगता है at the end of the sentence, ठीक है। अब मैं कहूँ इट इज रेनिंग, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या आ सकते हो आप, पर इन I N G लग गया तो ये क्या बन गया? जेरंड। अब इसमें ये देखो, swimming is a good exercise. जो स्विमिंग है वो क्या है? गुड एक्सरसाइज। स्विम क्या है? वो आपकी फर्स्ट फॉर्म है स्विम, इसके साथ I N G लग गया, मतलब क्या बन गया? जेरंड। तो ये as a subject play role play कर रहा है, ठीक है। Next word, I learned driving. अब ये देखो, इसमें आपको एक चीज बताना चाहूंगी, आई लर्नड ड्राइविंग, लर्नड क्या है? वर्ब की सेकंड फॉर्म है। अब ड्राइविंग लग रहा है इसके साथ। अब अगर आप टेंस को देखो, टेंस तो नहीं बन रहा, कोई कोई टेंस बन रहा आई लर्नड ड्राइविंग, कोई टेंस तो नहीं बन रहा कि ये हाँ तो सेकंड फॉर्म है, यहाँ पे ड्राइविंग है, ठीक है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस I N G लग रही है। तो जहां पे आपको कहाँ, कहीं पे भी टेंस की फॉर्मेशन ना दिखे, ठीक है, तो वहां पे वो क्या है? नॉन फाइनाइट वर्ब है। ये अब आपको क्लियर हो गया होगा। जहां पे सेंटेंस की फॉर्मेशन ना हो, कोई प्रॉपर फॉर्मेशन ना हो, बट मतलब सही बन रहा हो, बट मतलब बिल्कुल सही बन रहा हो, तो वो क्या है? नॉन फाइनाइट वर्ब, क्योंकि सब्जेक्ट का और टेंस का कोई इफेक्ट पूरे सेंटेंस पे नहीं होता। बट ये देखो, swimming is a good exercise, ठीक है। अब इसके साथ किसी ने, अ, इसके साथ हम अब गुडिंग तो कुछ वर्ड ही नहीं है, ठीक है, कुछ लगा ही नहीं सकते गुडिंग, ठीक है। तो गुड एक्सरसाइज, अब ये तो नहीं, इसके साथ I N G लगना है, ठीक है। I learn, अब लर्न के साथ ड्राइविंग लग रहा है कि मैंने ड्राइविंग सीखी, ठीक है, या मैं सीख रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे तो एज ए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है ड्राइविंग, ठीक। आगे देखो, आई लव वॉचिंग टेलीविजन, ठीक है, टेलीविजन। अब मैं कहूँ आई लव वॉचिंग टेलीविजन, ठीक है, मुझे टेलीविजन देखना पसंद है, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, जो लव है वो वर्ब का, वर्ब का काम कर रहा है, ठीक है, वर्ब के ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, आई लव, ठीक है। जैसे वॉचिंग है, लव है, ये वर्ब का ऑब्जेक्ट है। लेकिन जो अगर टेलीविजन को हम ऑब्जेक्ट के रूप में, अ, लिया जाए तो वॉचिंग क्या है, वर्ब का काम कर रही है। अगर हम टेलीविजन को ऑब्जेक्ट के रूप में लिया जाए हमें, तो जो वॉचिंग है वो क्या कर रही है, वर्ब का काम कर रही है। तब इसके साथ हमने क्या लगा दिया, आई एन जी। अगर हम कहें, अगर मैं कहूँ आई लव वॉचिंग, अब मैं कहूँ आई लव वॉचिंग, अब लव क्या है, मेन वर्ब काम कर रहा है, ठीक है, तो ये एज अ ऑब्जेक्ट काम कर रहा है, ठीक है। बट अब हमारे साथ क्या है, टेलीविजन, तो अब ये वॉचिंग का ऑब्जेक्ट काम कर रहा है, इसे जो वॉच है वो किसका क्या रोल प्ले कर रही है, वर्ब का। अब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी है इसमें, है ना। क्लियर हो गया। चले नेक्स्ट पे। अब ये वर्ड्स हैं जैसे वर्ब के साथ use to, addicted, looking forward, ये devoted to, addition to, averse to, ये एक्सेट्रा सब वर्ड्स हैं। इनके साथ हम क्या लगाते हैं, verb first form plus ING, ठीक है। हम इनके साथ क्या लगाते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, क्योंकि जो वर्ब है, एडजेक्टिव, फ्रेज है, उसके बाद जब भी हम टू लगाते हैं, एडवर्ब सॉरी एडजेक्टिव, वर्ब और फ्रेज के बाद हम अगर टू लगाते हैं तो उसकी जो फॉर्मेशन है वो उसके साथ हम वर्ब की फर्स्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अकेली नहीं यूज करेंगे, उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी यूज करेंगे। जैसे कोई भी वर्ब है, अगर एडजेक्टिव है या फ्रेज है, ठीक है, हम उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अकेली नहीं यूज करेंगे, हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी यूज करेंगे, ठीक है। अब जे, अब जैसे देखो, he is addicted to smoking, अब वो क्या है, एडिक्टेड है, किसका, स्मोकिंग का। अब smoking addicted main role play कर रहा है कि इसके ऊपर इफेक्ट आ रहा है, नहीं आ रहा, आ रहा है कि नहीं आ रहा, He is addicted. अब ये शो क्या कर रही है कि ये उसके एडजेक्टिव शो कर रही है, ये कि क्या है, उसकी विशेषता बता रही है कि स्मोकिंग क्या वो क्या है, एडिक्टेड है वो। तो टू के बाद वर्ब की first form plus I N G. I am looking forward to meeting you. अब लुकिंग फॉरवर्ड के बाद टू आया, टू के बाद जो मीटिंग आई वो मीट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है प्लस I N G का रोल प्ले कर रही है। अब नेक्स्ट जो वर्ड है उसको ध्यान से देखो, he was used to driving on the right when he was in London, कि जब वो लंदन में था तो वो राइट में चलाता था। एक नॉर्मल फ्रेज बता रही है ये कि जब वो लंदन में था तो वो क्या करता था, क्या करता था वो, मतलब वो करता था राइट पे ड्राइविंग करता था, ठीक है। अब मीटिंग है, स्मोकिंग है, ड्राइविंग है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी है इसमें, ठीक है, क्योंकि जो फ्रेज में फ्रेजल वर्ब्स होते हैं तो वो खत्म किसके साथ होता है, वर्ब फ्रेजल जो वर्ब है वो verb first form plus ING के बाद खत्म होते हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ। अब, अब आपको हो गई यूज्ड टू तो मॉडल है, मैंने बताया था ना यूज टू है तो मॉडल, हम इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। यूज्ड टू अगर मॉडल का रोल प्ले कर रही है तो हम उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, अ, प्ले, अ, यूज करते, करते हैं। जैसे he used to, to go for a walk daily. अब ये क्या कर रही है, उसकी रूटीन शो कर रही है। He used to go for a walk daily, अब ये उसकी रू-, डेली रूटीन शो कर रही है, ठीक है। यूज टू अगर मॉडल है, उसमें क्या फ़र्क है कि जो अगर हम मॉडल्स में यूज टू यूज कर रहे हैं, ठीक है, यूज टू एज अ हम मॉडल यूज कर रहे हैं तो उसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। क्यों, इसमें क्या अंतर है, क्योंकि जो, अ, मॉडल यूज टू कर, मॉडल वाला यूज टू है उसमें हम अपनी रूटीन शो कर रहे हैं, ठीक है, कि जैसे ही use to go for a walk daily, कि उसकी हैबिट है, उसकी रूटीन है कि वो डेली वॉक पे जाता है। अब इसमें देखो, he was to driving on the right when he was in London, ये एक फ्रेज बना है कि he was use to driving, उसको यूज टू हो चुका था कि वो, अ, लेफ्ट राइट में ड्राइविंग करने के लंदन में, ठीक है। यहाँ पे अगर यूज टू के बाद पहले वर्ब है, यूज टू के पहले अगर वर्ब है, ठीक है, यूज टू के पहले अगर वर्ब है, ठीक है, तो वर्ब प्लस I N G लगेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, he used to go for a, for a walk daily, अब ये यहाँ पे इसके आगे कोई वर्ब है नहीं है, बट यहाँ पे है ही वॉज, वॉज वर्ब है ना, इज इज वॉज है ना, वर्ब है ना ये। तो जहाँ पे, अ, यूज टू के पहले वर्ब है वहाँ पे यूज टू के बाद क्या लगेगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। अगर मॉडल यूज करें, वर्ब नहीं है यूज टू के आगे, तो वहाँ हम क्या यूज करेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्योंकि वो आपकी रूटीन बताए, बताएगा कि हाँ आपकी क्या रूटीन है क्या नहीं। ठीक है, क्लियर हो गया। आगे चलते हैं पार्टिसिपल। पार्टिसिपल में क्या है, अगर पार्टिसिपल प्रेजेंट फॉर्म में है, ठीक है, अगर पार्टिसिपल प्रेजेंट फॉर्म में है, ठीक है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी लगेगी। जैसे I am working, thinking all is well, he went to a bed. अब ये देखो इसमें क्या हो क्या रहा है कि जो मतलब है, मतलब जो वाक्य ज-, ये सिर्फ एक मतलब इनकम्प्लीट घटना है कि हाँ कि ये हो रहा है, इसमें घटना कंप्लीट नहीं है। जैसे मैं कहूँ आई एम वर्किंग, क्या काम कर रही हूँ, वर्किंग क्या है मैं, एक आई एम अ वर्किंग वुमेन, क्या मतलब है क्या वर्किंग, इनकम्प्लीट है, बट बात हो रही किसी की, कोई प्रॉपर कुछ नहीं बताई कि क्या I am working for office, I am working for what, ठीक है। थिंकिंग ऑल इज वेल कि सब कुछ ठीक है, आई वेंट टू बेड, मैं सब कुछ सोच के कि हाँ सब कुछ ठीक है, मैं दोबारा बेड पे चली गई, क्या सही है क्या नहीं, कुछ नहीं बताया हुआ। अब पार्ट पास्ट पार्टिसिपल पे आ जाओ, he was finished with the project. अब उसने प्रॉपर बताया, इसमें जो घटना है वो कंप्लीट हो रही है। He was finished with the project, कि उसने अपना काम खत्म कर लिया। अब यहाँ पे होता है ही इज फिनिशिंग, क्या फिनिशिंग कर लिया उसने, क्या फिनिश कर लिया पता नहीं। यहाँ पे बताया, इसमें बताया गया he was finished with the project, वो अपना काम कंप्लीट कर चुका है, ठीक है। इसमें प्रॉपर बताया गया है कि कम, जो आपका मतलब, अ, वर्ब की थर्ड फॉर्म अगर आप यूज कर रहे हो, ठीक है, अगर आप वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज कर रहे हो तो उसमें आपकी जो भी घटना है वो कंप्लीट है, ठीक है, जो भी आप घटना हो रही है वो कंप्लीट हो रही है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं पास्ट पार्टिसिपल में। अब ये देखो, driven by poverty, driven by poverty की वो पावर्टी के चलते ही कमिटेड सुसाइड, कि उसने पावर, अ, गरीबी के चलते हुए क्या कर लिया, सुसाइड कर लिया, सुसाइड कर चुका वो, ठीक है, ही कमिटेड सुसाइड, ठीक है, ये उसने कर चुका ये। अब यहाँ पे कहूँ थिंकिंग ऑल इज वेल, सब कुछ सोच के वो सो गए, सो गई दोबारा, क्या सोच के सोई है, क्या मतलब कुछ सब क्या कुछ समझ में, और मतलब इनकम्प्लीट घटना है यहाँ पे कि जो बात हो रही है वो इनकम्प्लीट हो रही है, ठीक है। अब आके चलो, ये है परफेक्ट पार्टिसिपल। परफेक्ट पार्टिसिपल में मतलब जो ऑलरेडी पास की बात कंप्लीट हो रही है, जैसे इसमें पहले हैविंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी। सॉरी मैं यहाँ पे आपको बताना भूल गई। अब ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, drive driven, drive drove driven, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, ठीक है। अब, अ, इसमें परफेक्ट पार्टिसिपल में हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी, जैसे having received the message she left the office immediately. अब ये पास्ट की बात हो रही है, पास्ट की बात कंप्लीट कर रहे हैं हम, उसको कंप्लीट करते करते हम प्रेजेंट में आएँगे। देखो कि having received the message, verb की थर्ड फॉर्म लगी कि उसको मैसेज मिला, she left the office immediately, उसके बाद वो तभी ऑफिस के लिए निकल गई, ठीक है। हैविंग रेस्टेड, रेस्ट करने के बाद वर्ब की third form, they started their journey again, थोड़ा रेस्ट करके उन्होंने दोबारा अपनी जर्नी स्टार्ट कर ली। मतलब पास में जो बात कंप्लीट हो चुकी है उसके, उसको दर्शाने के लिए हम उस, ऐसा करने के लिए हम हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करते हैं, ठीक है। हम क्या यूज करते हैं, हैविंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है। अब यहाँ देखो, यहाँ पे कहीं पे भी मतलब कोई टेंस की प्रॉपर फॉर्मेशन नहीं हो रही अब तक, कोई प्रॉपर फॉर्मेशन नहीं हो रही है टेंस की, ठीक है। बट बात तो बन रही है ना, कोई इलॉजिकल चीज़ तो नहीं लगा रहे हम, पर यहाँ पे टेंस और सब्जेक्ट का कोई इफेक्ट नहीं है, इसलिए ये कौन सी वर्ब है, नॉन फिनाइट। इसलिए ये कौन सी वर्ब्स है, नॉन फिनाइट। अब ये देखो ट्रांजिटिव वर्ब, ठीक है, और इंट्रांजिटिव वर्ब। ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है, A transitive verb is a verb that requires an object to receive the action. अब इसमें क्या होता है कि जो ट्रांजिटिव वर्ब है उसको क्या चाहिए होता है, एक मतलब काम चाहिए, ऑब्जेक्ट चाहिए होता है, उसके ऊपर ही वो एक्शन करे, ठीक है। जैसे कहूँ मैं कि, अ, काम, अ, अ, क्रिया के बाद, जैसे कहूँ वर्ब के बाद कोई भी ऑब्जेक्ट की नीड पड़े, ठीक है, ऑब्जेक्ट की नीड पड़े कि हाँ वो क्या काम हो रहा है, तो उसको क्या बोलते हैं, ट्रांजिटिव वर्ब। जैसे I write essay, I write essay, children fly. अब मैं लिखूं, अगर मैं लिख दूं चिल्ड्रन, मैं लिख दूं चिल्ड्रन फ्लाई, अब क्या फ्लाई कर रहे हैं, क्या फ्लाई कर रहे हैं पता नहीं चल रहा ना, चिल्ड्रन फ्लाई, तो ये इंट्रांजिटिव वर्ब हो गई।
जहाँ पे हमें ऑब्जेक्ट का नहीं पता होता तो वो क्या हो जाती है? इंट्रांजिटिव। जहाँ पे हमें ऑब्जेक्ट का पता है वो क्या हो जाती है? ट्रांजिटिव। ठीक है, अब मैं कहूँ चिल्ड्रन फ्लाई, फ्लाई क्या कर रहे हैं वो? काइट्स, ऑब्जेक्ट है तो मतलब यहाँ पे पता है। आई राइट, अगर मैं बोलूँ आई राइट, क्या राइट, अब मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट दिया गया आई राइट ऐसे कि मैं ऐसे लिख रही हूँ, तो मतलब ये ट्रांजिटिव है। अब ये देखो बर्ड्स फ्लाई, अब बर्ड्स फ्लाई कर रहे हैं, कहाँ पे कर रहे हैं? अगर मैं लिख दूँ the, uh, birds fly in the sky, अगर मैं लिख दूँ the bird fly in the sky, तो ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा, बट यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं है तो ये क्या होगी? ट्रांजिटिव वर्ब, जहाँ पे ऑब्जेक्ट की नीड नहीं होती। शी स्लेप्ट, कहाँ पे सोई है, क्या, हाँ क्या सोई है, मतलब कुछ भी नहीं। अगर मैं she slept on the bed, कि वो बेड पे सोई है, तो बनेगी बात, है ना, बनेगी कि नहीं बनेगी? इसलिए जहाँ पे ऑब्जेक्ट की नीड नहीं होती, ठीक है, सिंपल सेंटेंस दिया होता है, वो होती है इंट्रांजिटिव वर्ब। जहाँ पे आपको सेंटेंस दिया होता है वो क्या, अ, ऑब्जेक्ट दिया होता है वो क्या होता है? इंट्रांजिटिव वर्ब। ठीक है, अब ऑब्जेक्ट गिवन होता है वो क्या होती है? Intransitive verb, sorry transitive verb, transitive verb. जहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं दिया होता वो क्या होती है? इंट्रांजिटिव वर्ब। ठीक है, तो मैं आपके लिए एक सरप्राइज लाई हूँ, वो ये है कि जो हम CBC SIKSHA हैं वो क्या कर रहे हैं, हम एक आप लोगों के लिए एक डील लेके आए हैं। किस चीज़ की डील है? वो डील है ऑनलाइन कोर्सेज की। जो ये डील है ना, वो ऑनलाइन, जो हम ऑनलाइन कोर्सेज प्रोवाइड करेंगे आपको, ठीक है, तो वो जो ये, अ, सेल है वो दो दिन की सेल होगी और अप्रैल के फर्स्ट वीक में ये सेल लगेगी। ठीक है, जो जो बच्चा इनरोल करना चाहता है वो इस नंबर पे कॉल कर सकता है 9522295232 पे। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका बेनिफिट उठाओ। क्यों? क्योंकि जो ये सेल है वो अप टू 80% ऑफ पे है। ठीक है, अप टू 80% ऑफ पे जो ये सेल है, और आप सब लोग, सब बच्चे प्लीज़ इसका ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उठाएँ, ताकि, और इसको वीडियो को शेयर भी करें ताकि और लोग भी इसका बेनिफिट उठा सके। ठीक है, ये अप टू 80% ऑफ पे है, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस चीज़ का फ़ायदा उठाएँ।
और जिस जिस बच्चे को किसी भी चीज़ की, किसी भी काउंसलिंग की, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के रिलेटेड कोई बात पूछनी है, किसी भी मटेरियल की नीड है, तो भी आप कॉल कर सकते हैं इसी नंबर पे 95222 95232 पे, ठीक है। अगर आप इस नंबर पे कॉल करेंगे तो आपको सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। और इस डील के बारे में इनरोल करवाना है तो आप उस नंबर पे ही कॉल कर सकते हैं। और ये दो दिन की सेल है, अप्रैल के फर्स्ट वीक में ये सेल आ जाएगी, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इसको शेयर करें, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, ठीक है। Okay, thank you, have a great day.